सो हाय Friends, तो guru trade 7 से कैसे आप विड्रॉल कर सकते हो। देखो आपने बहुत डिमांड करी है कि भाई कैसे आप अगर ट्रेड करके प्रॉफिट कमाते हो तो कैसे उसको आप अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉल कर सकते हो। जैसा कि दोस्तों हमने लास्ट वीडियो में आपको दिखाया था कि थ्री हंड्रेड रुपीज़ का हमने विड्रॉल लगाया है और हमने वो टेलीग्राम पे आप सभी के लिए, देखो यहाँ मैं स्क्रीनशॉट लगाता हूँ, वो मैंने अपलोड कर दिया था कि भाई ये बैंक अकाउंट के अंदर क्रेडिट हो चुका है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे बात आती है कि भाई guru trade 7 एप्लीकेशन कैसे काम करता है एंड कैसे आपको अपने बैंक अकाउंट के अंदर पैसे लेने हैं। देखो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे स्क्रीन आप यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन आ चुकी है, जो कि रियल अकाउंट में हमारा बैलेंस आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको दो टाइप के अकाउंट मिलता है, डेमो अकाउंट जिससे आप सीख सकते हो, समझ सकते हो। एंड दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ इस वीडियो के माध्यम से मेरा कोई भी मोटिव ये नहीं कि आप जा करके प्ले करो, बट आपके डाउट आ रहे हैं कि भाई guru trade 7 पे कैसे हम यहाँ पे प्ले कर सकते हैं एंड कैसे हम यहाँ से विड्रॉल कर सकते हैं। देखो तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पे आप पुट और कॉल दो ऑप्शन आपको मिलते हैं, अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। बट सबसे पहले बात आती है, देखो मैं रियल अकाउंट में वापस आ जाता हूँ। तो रियल अकाउंट में देखो हम यहाँ पे वापस आ चुके हैं। अब देखो दोस्तों यहाँ पे कैसे आपको देखना होता है। सबसे पहले आपको एसेट मिलते हैं, यहाँ पे जैसे आप जाते हो सबसे पहले आपको एसेट मिलते हैं। हमने यहाँ पे भी गोल्ड सेलेक्ट करके रखा है एंड यहाँ पे आपको बहुत सी करेंसीज भी मिल जाती हैं। तो फॉर एग्जांपल हमने भी गोल्ड सेलेक्ट करके रखा है। यहाँ पे देखो यहाँ पे टाइम फ्रेम मिलता है दोस्तों, अलग अलग टाइम फ्रेम मिलता है, राइट। इस टाइम फ्रेम पे आपको सिलेक्ट करके देखना होता है कि अभी गोल्ड कैसा चला है। देखो गोल्ड का प्राइस अगर आप देखोगे कुछ समय पहले देखोगे आप डाउन की तरफ था, फिर अप साइड अप साइड, फिर डाउन अभी आ रहा है। तो दोस्तों समझना ये होता है कि यहाँ पे कैसे आप प्लेस कर रहे हो ऑर्डर। और सबसे पहले बताना चाहता हूँ यहाँ पे ओनली वन मिनट के लिए ही आप ऑर्डर लगा सकते हो एंड यहाँ पे थ्री मिनट की आपको टाइम फ्रेम देख, देखनी है। एंड जैसे आप फॉर एग्जांपल यहाँ से आपको लगता है कि इस वाले जोन से ऊपर ये रहेगा अगले एक मिनट के लिए, तो आप कॉल लेते हो, यहाँ पे पुट लेते हो। अभी हम आगे आपको लाइव लेकर के भी दिखाएंगे, बट सबसे पहले कॉन्सेप्ट ये आता है जो आपका डाउट अभी तक आ रहा है कि भाई फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे कॉल दबा देते हैं, राइट, कॉल दबा लेते हैं। अब जो भी ट्रेडिंग हिस्ट्री होती है दोस्तों ये आपकी हिस्ट्री में दिखेगी आपको। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं हिस्ट्री पे जाता हूँ, देखो यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ नीचे हिस्ट्री पे, तो राइट, तो यहाँ पे जितनी भी आपकी ट्रेडिंग हिस्ट्री होगी, जो आपने प्रॉफिट कमाया होगा, जो भी है दोस्तों यहाँ पे लॉस किया है, जो भी आपने किया है, वो आपको यहाँ पे दिखेगा। तो अभी के लिए जो हमारा ट्रेड चला है वो क्या है दोस्तों, वो यहाँ से है कि इस वाले जोन से अगर अपसाइड रहता है तो हमें प्रॉफिट होगा, अगर नीचे चला गया तो क्या होगा भाई, तो नुकसान होगा। तो इसलिए दोस्तों आप सभी को समझ के, सोच समझ के दोस्तों इस पे इस एप्लीकेशन को यूज़ करना है, क्योंकि अगर आप ऐसे ही कैपिटल लगा रहे हो, फॉर एग्जांपल मैंने ट्वेंटी रुपीज़ लगाए यहाँ पे, अब मुझे पता है कि अगर यहाँ से ऊपर नहीं गया, अगर यहाँ से डाउन आ गया, यहाँ से डाउन आ गया तो मेरा नुकसान हो सकता है, जो कि अभी यहाँ पे डाउन ही चला हुआ है। अभी देख लेते हैं लास्ट के कुछ सेकंड बचे हैं, फिर मैं आपको अभी यहाँ पे दिखाने वाला हूँ कि विड्रॉल के लिए आपको क्या-क्या चीज़ें की रिक्वायरमेंट होगी एंड आपको क्या यहाँ पे करना होगा। सो राइट, अभी ये डाउन चला है, अब ये क्यों चला है, देखो डाउन ये क्यों गया, आप देखोगे पिछले अराउंड थर्टी मिनट्स ये देखो इसका रिजल्ट आ गया, जो कि हम ट्वेंटी रुपीज़ लॉस कर चुके हैं। अगर देखोगे इसके तीस मिनट का रिजल्ट देखोगे आप, ये ट्रेंड जो इसका दोस्तों चला है वो डाउन की तरफ चला है। एंड अगर एक घंटे का देखें टाइम फ्रेम तो एक हाइज बना करके गोल्ड का प्राइस डाउन की तरफ आ रहा है। एंड ये जो गोल्ड का प्राइस आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको दिख रहा है। अब दोस्तों कॉन्सेप्ट क्या है भाई यहाँ पे कि कैसे विड्रॉल लगता है, कैसे आपके बैंक अकाउंट के अंदर पैसा आता है, जो हमारा मेन टॉपिक इस वीडियो का रहने वाला है। अगर आपको पूरा डिटेल में समझना है कि भाई ट्रेड कैसे करते हैं, कैसे इस पर हमें एग्जीक्यूशन करनी है, तो मैं आई बटन पे वीडियो लगा देता हूँ, वो वीडियो आपको देखना है। अब दोस्तों हम जाते हैं सबसे पहले प्रोफाइल पे। सो, अभी प्रोफाइल पे हम क्लिक कर देते हैं, ये हमारी प्रोफाइल ओपन हो चुकी है। यहाँ पे देखो एक विड्रॉल का ऑप्शन आपको मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे समझना, ये विड्रॉल वाला ऑप्शन आपको मिलेगा। जैसे इस विड्रॉ वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, विड्रॉ वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमारी बैंक डिटेल आ गई है, जो कि अभी ब्लर है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, सबसे पहले इसमें आपको अपनी बैंक डिटेल ऐड करनी होगी। मैं जैसे फॉर एग्जांपल चेंज कर रहा हूँ तो यहाँ पे देखो सबसे पहले क्या करना है आपको, जो आपकी बैंक अकाउंट की आईडी है वो यहाँ पे आपको अपलोड करनी होगी, राइट। बैंक अकाउंट की आईडी आपको अपलोड करनी, जो कि आपको फोटो, जो आपकी पासपोर्ट फोटो होती है, जो बैंक अकाउंट की फ्रंट पेज की आपको एक फोटो अपलोड करनी है। सो राइट, तो हम बैक आते हैं। यहाँ पे हमारा ऑलरेडी लिंक है, जिसमें आपको दोस्तों जो रिक्वायरमेंट पड़ेगी मैं आपको बता भी दूं, आपको main IFSC code and bank account की डिटेल्स आपको यहाँ पे रिक्वायरमेंट पड़ने वाली है। अब दोस्तों फॉर एग्जाम्पल ये हमारा विनिंग अमाउंट है। अब यहाँ से मुझे फॉर एग्जांपल वन थाउजेंड या फिर फाइव हंड्रेड रुपीज़ मुझे अपने बैंक अकाउंट के अंदर विड्रॉल करने हैं। सो मैं यहाँ पे लिख दूंगा दोस्तों five hundred rupees, five hundred rupees लिख दिया। अब यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको send a request, send a request पे क्लिक किया। अब देखो दोस्तों, जैसा कि मैंने फाइव हंड्रेड रुपीज़ यहाँ से विड्रॉल के लिए लगाया है और यहाँ पे जो सर्विस फीस है वो बीस रुपये कटेंगे, जो आपके अकाउंट के अंदर आएंगे वो फोर एट्टी रुपीज़ आएंगे। जैसा कि लास्ट वीडियो में देखा आपने कि मैंने हमने थ्री हंड्रेड रुपीज़ विड्रॉल कर दी, इसमें से अमाउंट डिडक्ट होने के बाद हमारे अकाउंट के अंदर आया है, जो मैंने टेलीग्राम पे अपलोड कर दिया। अगर आप भी हमारे टेलीग्राम चैनल पे नहीं जुड़े हो तो उसका लिंक मैं आपको दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जा करके जुड़ जाओ भाई, बहुत अपडेट आपको वहाँ पर मिलती है। अब देखो यहाँ पे अब क्या करना है भाई, अब यहाँ पे कंफर्म कर देना है, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे विड्रॉल से रिलेटेड। सो दोस्तों यहाँ पे देखो मैंने कंफर्म कर दिया है। अब यहाँ पे देखिए पूरी डिटेल शो कर रहा है कि भाई हमने कितना रुपीस विड्रॉल के लिए, हमने पाँच सौ रुपीस विड्रॉल के लिए लगाया है, कितना रुपीस हमारे अकाउंट के अंदर आएगा, हमारे रुपीस अकाउंट के अंदर आएगा चार सौ अस्सी रुपये। अब दोस्तों यहाँ पे बात आती है कि भाई कितना टाइम लगता है। देखो अगर संडे ना हो दोस्तों, समझना, अगर संडे ना हो तो ये ट्रांजैक्शन 24 आवर्स के अंदर कंप्लीट हो जाती है, बट सम टाइम, कुछ टाइम के अंदर ऐसा होगी 48 आवर्स तक का टाइम भी लग सकता है। जैसा कि लास्ट ट्रांजैक्शन जो हमने करी थी विड्रॉल, मैंने आपको दिखाया भी था लास्ट वीडियो में, वो अराउंड हमें टेन आवर्स के बाद ऑलमोस्ट आ गई थी हमारे अकाउंट के अंदर। सो जैसे कि हमने इवनिंग में किया तो नेक्स्ट डे मॉर्निंग में हमें वो हमारे बैंक अकाउंट के अंदर मिल गया था। तो मैं इसका स्क्रीनशॉट भी लगा दूंगा, जो टेलीग्राम पे भेज दूंगा कि भाई फाइव हंड्रेड रुपीज़ हमने विड्रॉल करे, कब हमारे अकाउंट के अंदर आते हैं, ये भी मैं आपको बता दूंगा। अब दोस्तों यहाँ पे होपफुली कोई भी डाउट आपके नहीं होना चाहिए। समझना, आ, कुछ भाई लोगों को क्या हो जाता है, जो बैंक अकाउंट है जो बैंक अकाउंट है उसका आईएफएससी कोड गलत डाल देते हैं। तो ऐसे केस में होगा क्या कि कभी-कभी आपका पे आउट स्टक हो सकता है, जो आप विड्रॉल करोगे वो फंस सकता है। इसलिए जो भी डिटेल आप डाल रहे हो, जिन भी भाइयों ने विड्रॉल करना है, राइट, जिन भाइयों ने अपने guru trade 7 से पैसे अपने खाते यानी बैंक अकाउंट के अंदर डालने हैं, उनके लिए मैं सलाह दे रहा हूँ कि आपको अपना IFSC code, bank account number and जो आपका नंबर है, मोबाइल नंबर है, उसको प्रॉपर तरीके से डालना है, मिस्टेक नहीं करना। अगर मिस्टेक करोगे तो दोस्तों वहां पे आपका पैसा फंस सकता है, इसलिए दोस्तों आपको गलती नहीं करना है। अब यहाँ पे मैं आपको एक ट्रिक भी बता के जाने वाला हूँ। बैक करते हैं, हम ट्रेड पे आते हैं। देखो यहाँ पे ट्रांजैक्शन शो कर रहा है ना कि हमने ट्रांजैक्शन लगा दी तो एक ही ट्रांजैक्शन आ गई। तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन भी आ जाता है जब आपकी ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाती है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए आप कि अभी हम एक घंटे के टाइम फ्रेम पे देख रहे थे, अभी आप ही चलते हैं हम तीन मिनट के टाइम फ्रेम पे। तो आप देखोगे कि लगातार गोल्ड का प्राइस कभी ऊपर जा रहा है कभी नीचे जा रहा है। तो इसमें जो फ्लक्चुएशन होता है तो सेकंड्स के अंदर फ्लक्चुएशन होता है, हर सेकंड प्राइस ऊपर जा रहा है, हर सेकंड प्राइस नीचे जा रहा है। तो अगर आप सही प्रिडिक्ट ना कर पाए तो आपका नुकसान भी होगा भाई। तो इसलिए आपको सिर्फ उस पैसे को ही ऐसे ट्रेडिंग एप्लीकेशन के अंदर डालना होता है, अगर उसका नुकसान भी आपसे हो जाए तो आपको कोई फर्क ना पड़े, राइट। एंड सबसे पहले बचना है भाई लॉस करने से। अगर नुकसान होगा तो पैसा कहाँ से गया, जैसे मैं दोबारा इस कॉल पे दबा देता हूँ, अगर मार्केट दोबारा नीचे नीचे चला गया, गोल्ड का प्राइस दोबारा नीचे चला गया तो मुझे, मुझे दोबारा नुकसान हो जाएगा, समझना। तो मैं यहाँ पे कितने रुपीज़ लगा रहा हूँ, बीस रुपीज़ लगा रहा हूँ ओनली। बट मेरे यहाँ पे वॉलेट में देखोगे आप तो ऑलमोस्ट अभी फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ थे, बट जिसमें मैंने फाइव हंड्रेड रुपीज़ अकाउंट में डाल दिए। तो अब यहाँ पे देखो आप, ये प्राइस इससे ऊपर चल रहा है, इससे ऊपर प्राइस चल रहा है। ज-, जब तक ये ट्रेड लगा है, जब तक ये बीस रुपीज़ मेरे यहाँ पे इस वाले जोन पे लगे हैं, जब तक ये इस जोन से ऊपर रहेगा, इस लाइन, ये आपको ग्रीन लाइन दिख रही है दोस्तों, इससे ऊपर अपसाइड रहता है, तब तक मुझे इसमें आप देखोगे तब तक ही मुझे प्रॉफिट होगा। अगर इस लाइन से नीचे चला गया, अब देखो फॉर एग्जांपल अगर ये इस लाइन से नीचे क्लोज करता है तो मुझे नुकसान दोस्तों यहाँ पे हो जाएगा। तो दोस्तों आपको देखना है, सोच समझ के ट्रेड करना है। देखो अभी इससे इस जोन से ऊपर, अगर ऊपर रहा तो मुझे प्रॉफिट हो जाएगा, अगर नीचे चला गया तो नुकसान हो जाएगा। देखो अभी नीचे जा रहा है और इससे नीचे क्लोज कर रहा है, इससे नीचे क्लोज किया है। तो इसलिए दोस्तों मैं ऑलवेज आपको कहता हूँ कि यहाँ पे आपको सिर्फ उस कैपिटल को ही डालना है जो कैपिटल आपको, जो आपको बिल्कुल ऐसा लगे कि अगर लॉस भी हो जाए तो कोई फर्क ना पड़े। हालांकि इसकी ट्रिक है, एक ट्रिक है दोस्तों इसकी, अगर वो ट्रिक जानना चाहते हो, समझना चाहते हो, मैंने एक वीडियो आई बटन पे दे देता हूँ, जा करके देख लेना, वो ट्रिक बहुत काम करती है। हालांकि स्पेशली अगर आप लर्निंग कर रहे हो, सीख रहे हो, समझ रहे हो, अगर आपके पास चार सौ रुपीज़ से आप करना चाहते हो तो आप ऐड करके बीस बीस रुपये से आप ट्रेड लगा सकते हो। एंड पुट हम तब लेते हैं दोस्तों अगर हमें लगे नीचे जाने वाला है, और कॉल हम तब लेते हैं अगर ऊपर जाने वाला है। फॉर एग्जाम्पल दोबारा मैं कॉल दबा देता हूँ, अब हमारा विजन क्या हो गया कि इस जोन से ऊपर जाएगा, अगर इस जोन से ऊपर जाएगा तो हमें मुनाफा हो जाएगा। अगर मैं दोबारा कॉल दबा देता हूँ तो यहाँ पे दोबारा भी लग जाएगा, दोबारा कॉल दबा देता हूँ दोबारा लग जाएगा। अब आप देखोगे, जस्ट मैं आपको दिखाने के लिए लगा रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पे कोई भी ऐसा विजन नहीं है, राइट। ये तीन लाइन्स आ गई हैं, ये तीन ट्रेड हमने एक बारे में लगा दिए। अब तीनों से ऊपर रहेगा तो तीनों में मुनाफा हो जाएगा।
अगर तीनों से नीचे चला गया तो सब में लॉस हो जाएगा, अगर इस लास्ट वाली लाइन से ऊपर रहा तो इससे प्रॉफिट हो जाएगा, इससे ऊपर रहा तो इससे प्रॉफिट हो जाएगा, इससे ऊपर रहा तो इससे प्रॉफिट हो जाएगा। अब दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये आज विड्रॉल वाला डाउट आपका समझ आ गया होगा। जस्ट मैं आपको ट्रेड लगाकर जस्ट ऐसे दिखाया ताकि आप भाई सब रियलिटी समझ सकें, ताकि नुकसान ना हो भाई, इसलिए नुकसान नहीं करना है। और चैनल पे जा करके भाई सीखना है आपको, और भी चीज़ें सीखनी है, जाओ चैनल पे और भी चीज़ें आपको सीख करके समझ करके करनी है। एंड ये guru trade 7 की वीडियो में आपका कोई भी डाउट नहीं आना चाहिए आज के बाद, क्योंकि ये ऑलमोस्ट सारे ही सारे डाउट आपके क्लियर दोस्तों यहाँ पे हो गए होंगे। एंड दोस्तों मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, चैनल पे पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।